हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन में आप लोगों ने यहां पे मोबाइल डेटा को ऑन कर दिया है और फिर भी यहां पे आपके फ़ोन पर जो इंटरनेट है वो ख़त्म नहीं हो रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों, आपको यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है, आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन को एक बार रिबूट करिए या तो फिर अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करनी है, अगर आपके फ़ोन में प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है फिर भी, तब आपको यहाँ पे अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। आप लोग यहाँ पे सेटिंग को ओपन करिए। उसके बाद यहाँ पे आपको SIM card and mobile network का ऑप्शन आता है, यहाँ पे क्लिक करिए और यहाँ पे आपको अपना सिम सेलेक्ट करना है। सिम सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन आता है, तो आप लोग यहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको रिसेंट का ऑप्शन आता है, तो आप लोग यहाँ पे रिसेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए और आपके फ़ोन पर जो एपीएन सेटिंग है वो यहाँ पे रिसेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको कनेक्शन एंड शेयरिंग का ऑप्शन आता है, तो आप लोग यहाँ पे क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे की ओर आना है और यहाँ पे आपको reset WiFi mobile network and Bluetooth का ऑप्शन आएगा, आप लोग यहाँ पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे रीसेट सेटिंग पे क्लिक करके इसको जो है रीसेट कर लेना है। तो इससे आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क में जो भी सेटिंग रहेगी वो यहाँ पे रीसेट हो जाएगी। तो फिर उसके बाद आपके फ़ोन पर नेटवर्क यहाँ पे आएगा, तो आपके फ़ोन में जब आप नेट को ऑन करेंगे तो इंटरनेट जो है चलने लगेगा। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।